आईपेल में जारी धूम धड़ाका धीरे धीरे अपने शबाब पर पहुँच रहा है सभी टीमें खिताब के लिए एक दूसरे से टक कर ले रही है तो वहीं कुछ खिलाडी ऐसे भी है जो टीम को जिताने के साथ ही अगले महिने होने वाले वॉल्ल कप में जगे बनाने के लिए भी जी जान से जिटे हुए है क्यूंकि 15 अप्रेल को ही इसाफ होने वाला है कि इंगलैंड जाने के लिए किन खिलाडियों को टिकट मिलेगा तो अभी वॉल्ल कप के लिए टीम इंडिया का एलान सोंवार को होगा लेकिन इससे पहले टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर प्रवीन कुमार ने वॉल्ल कप के लिए ऐसी जबरदस्ट टीम चुनी है कि आप भी देखेंगे तो कहेंगे कि इस टीम को वॉल्ल कप जीतने से कोई नहीं रोक सकता प्रवीन कुमार ने अपनी टीम में दो विकेट कीपर, ओल्ल राउंडर, तेज गेंदबाज, स्पिनर और ओपनर सब को बड़े करीने से चुना है प्रवीन कुमार की चुनी टीम पर नज़र डालें तो उन्होंने प्लेइंग 11 में शिखर धवन, बल्लेबाज रोहिट शर्मा बल्लेबाज, विराट कोहली बल्लेबाज, अमबाती रायुडू बल्लेबाज, केदार जाधव ओल्राउंडर, महिंद्र सिंग धोनी बल्लेबाज विकेट कीपर, हार्दिक पांडिया ओल्राउंडर, कुल्दीप यादव, स्पिनर, युजवेंद्र चहल स्पिनर, भुवनेश्वर कुमार, तेज गेंदबास, जस्प्रीत बुम्रा, तेज गेंदबास को चुना है जबकि अतुरिक्त प्लेयर के तौर पर रविंद्र जडेजा, मुहमद शामी, केल राहुल, दिनेश कार्तिक को प्रवीन कुमार ने चुना है प्रवीन ने जो टीम चुनी है, उसमें अनुभव और जोंश का जबरदस्त तालमेल है अनुभव की बात करें तो पूर्व कप्तान धोनी तीन, कप्तान कोहली दो और शिखर धवन रोहिट शर्मा एक वाल्लकप खेल चुके है जबकि कुलदीप, चहल और केदार, पांडिया जैसे युवा खिलाडी पहली बार वाल्लकप में उतरेंगे वैसे पूर्व तेज गेंदबाश प्रवीन कुमार ने वाल्लकप के लिए जो टीम चुनी है, उस पर आपको कितना भरोसा है क्या उसमें वाल्लकप जीतने का दम है या फिर अगर आपको टीम चुनी होती, तो आप क्या बदलाव करतें इस टीम में? कमेंट करके जरूर बताएं